तो एक और न्यूव वीडियो लेकर आए हम यह वीडियो की हर्याना कोसल रोजगार निगम पे है जितने भी बच्चे इसके लिए एपलाई कर रहे हैं जो भी वैकेंसी निकली हुई है इसके उपर हमने एक वीडियो और बनाया था जिन बच्चों की फीस सब्मिट हो चुकि यह बट वहां पे स्टेटस नोट पेड दिखाता है और उनका फोर्म फाइनल सब्मिशन नहीं हो पा रहा है तो उसके लिए वीडियो है काफी बच्चों की कुमेंट आ रहे थे या पूछ रहे थे हमारे पास मेल करके कि सर हमारा जो ग्रेवेंस के उपर हमने पोर्टल के पर कंप्लेंड की थी तो भी हमारी फीस वहां पे नोट पेड शो अभी अभी तक हमारा फोर्म फाइनल सब्मिट नहीं हो पा रहा तो उसी के लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं अगर आपका फोर्म अभी भी रुका हुआ है सब्मिट नहीं हो पा रहा तो आपको एक काम क करते ही आपका forum final submit हो जाएगा आपकी जो fee है वो paid show होने लग जाएगी उसके बाद आप असानी से अपना forum submit कर पाएंगे ठीक है तो वीडियो में end तक बने रहें आपको सिर्फ क्या करना है ये उपर एक mail id फ्लैश हो रही है इस mail id के उपर एक mail करना है ठीक है mail में simply क्या करना जैसे आपने पहले जो previous वीडियो थी उसके अंदर बताया था कि आपको अपनी जो fee है जो pay करी थी उसकी जो slip है या receipt है वो attach करनी है ठीक है वो upload करनी है उसका screenshot ले लेना है या उसकी PDF बना लेनी है ठीक है और साथ की साथ आपका जो registration id है ठीक है जो आपने causal में registration किया है जो जिस्वी post के लिए apply कर रहे है तो उसका registration id मिल जाता है ठीक है जैसे कि आप देख पा रहे है यह दिख रहा होगा आपको यह होता है registration number ठीक है यह वाला screenshot भी आप attach कर सकते हैं और mail में लिख सकते हैं कि यह हमारा registration id है और हमने fee pay कर दी है बट हमारी fee paid status यो नहीं हो रहा और ह हमारा जो forum है वो final submit नहीं हो पारा ठीक है तो इस तरीके से आपने लिखना mail सुरू से क्या starting करनी है dear sir हमने कोशब के लिए apply किया था हमारी fee pay हो चुकी है यह उसकी receipt है जो कि हमने mail में attach कर दी है और हमारा final submit नहीं हो पारा please help me ठीक है तो जल्द से जल्द आपका solution हो जाएग ठीक है और कुछ समय बाद आप login करके देखेंगे तो आपका वहाँ पे status जैसे ही हो जाता है कि fee के अंदर paid fee आपकी pay हो चुकी है तो आपको forum के अंदर जाना है view form के उपर जाना है view status के उपर जाना है check status तो आप जैसे login करते हैं तो आगे last step जो था जहां से आप final submit कर रहे जहां से fee payment आपने करी दी वहाँ पे आप क्या कर पाओगे दुबारे से submit कर पाओगे final submit आपका forum हो जाएगा ठीक है तो कल 18 तारीक है last date है कल server बहुत जादा बेजी हो जाएगा जिदने भी बच्चों में fee pay कर दिये तो वो ये जल्द जल्द काम कर लें इस email id के उपर आप अपना ये जो query है ये भेज दीजिए आपका solution हो जाएगा 100% sure है तो चलिए वीडियो को quit करते हैं thanks for watching